जय हिंद, नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो जो होने वाली है बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। खासकर फ्रेंड्स उन स्टूडेंट्स को ये वीडियो देखनी चाहिए जिन्होंने नेवी का एग्ज़ाम इस बार पेपर दिया है और वो अभी वेट कर रहे हैं मेरिट लिस्ट का। खासकर नेवी एसएसआर कैंडिडेट और एमआर कैंडिडेट दोनों इस वीडियो को देखिएगा। प्रॉपर तरीके से आपको पूरा जानकारी दिया जाएगा, ठीक है ना। आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है, वीडियो थोड़ा लंबा होगा नो डाउट। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत जल्द थर्टीन के सब्सक्राइबर पूरा होने वाला है, मतलब आप सभी का जो फैमिली है ना, नेवीपुर एकेडमी फैमिली, तेरह हज़ार लोगों का हो जाएगा। तो प्लीज़ आप सभी लोग थोड़ा सा सपोर्ट कर दो। बाकी दोस्त चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को पूरा एकदम जमकर शेयर कर दो। चलो ठीक है, वीडियो को लास्ट तक आपको देखना है दोस्त। तो आपको इस वीडियो में क्या-क्या बताऊंगा, मेरिट लिस्ट का डेट बताऊंगा कि मेरिट लिस्ट किस डेट को आएगा, ठीक है। पहला चीज़ पहले सबसे पहले डिस्कस करेंगे अग्निवीर नेवी के लिए क्या कटअप रहने वाला है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देख सकते हो ऑल स्टेट की कटअप बताई जाएगी। और सो यहाँ पर थोड़ा सा मिसिंग कर दिया है कंप्यूटर बॉय ने। यहाँ पर दोस्त, यहाँ पर cut off for Agniveer Indian Navy MR and SSR के लिए ये कट ऑफ है। आप लोग समझदार हैं, समझ जाएंगे। बाकी एक एग्जैक्ट डेट भी बताऊंगा कि उसी डेट को मेरिट लिस्ट आएगा, ठीक है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो साथियों आप सभी लोग समझ लो कि आप सभी को मिलने वाला है दिवाली गिफ्ट, ओके। आप सभी को मिलने वाला है जल्द से जल्द दिवाली गिफ्ट। मैंने आप सभी को बार बार टेलीग्राम में बोला था कि दोस्त आप आप सभी लोग परेशान ना हो, पैनिक ना हो, जो भी होगा जब भी होगा मैं बताऊंगा। ऐसा नहीं है, इसका कोई मतलब नहीं हुआ कि मैं कोई डेट नहीं बताऊंगा, मैं सब बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक देखना दोस्त। आप सभी को बता बता दिया था पहले ही कि जैसे जो कुछ भी होगा सबसे पहले नेवीपुर एकेडमी ही बताता है और बताता रहेगा। आप सभी लोग जानते हो, चाहे मैं कुछ भी करूँ, कहीं भी रहूँ, बात वह है कि मतलब जो भी है हमारी टीम के लोग हैं या फिर आप सभी लोग हैं, आप ही लोग में से बताते हैं कि हाँ भैया मेरिट लिस्ट आ गया, हाँ भैया ये वैकेंसी आ गई, एडमिट कार्ड आ गया, तो ये सब चीज़ें हैं। तो बस आप सभी लोग के सपोर्ट से ही चैनल है और आप सभी लोग थोड़ा सा सपोर्ट करते रहिए। तो बात करते हैं कट ऑफ। सबसे पहले बात करेंगे ऑल स्टेट की कट ऑफ को देख लेंगे क्या कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है ना। तो चलिए एक बार कट ऑफ पर नज़र मार लेते हैं दोस्त। कट, कट ऑफ की बात करें तो एक यहाँ पर फैक्टर हो सकता है। देखिए गर्ल्स का भी बात करूँगा, गर्ल्स की बात कर लेते हैं, सबसे पहले गर्ल्स की बात करते हैं। अगर आपने एसएसआर के लिए अप्लाई किया है, एसएसआर के लिए अप्लाई किया था, आपका एसएसआर का एग्ज़ाम का मेरिट लिस्ट का वेट कर रहे हैं। और एमआर वाले ध्यान से सुनना आप लोग, अगर एमआर में आप 25 प्लस किए हैं ना, आप लोग 25 प्लस किए हो ना, तो आप लोग एकदम फुल कॉन्फिडेंस रहो। और हाँ, एसएसआर में आप 30 प्लस किए हो ना, गर्ल्स जो भी बालिका लोग हैं उनको मैं बता रहा हूँ, 30 प्लस है ना, तो आप लोग एकदम कंफर्म रहो, आपका हो जाएगा सिलेक्शन। बाकी बॉयज़ का बात करता हूँ, ये जो बताया मैं ऑल स्टेट का बता रहा हूँ, ठीक है ना, बॉयज़ का बता रहा हूँ, ठीक है ना, मेल कैंडिडेट्स के लिए बता रहा हूँ। तो आप लोग ध्यान से देखना, एसएसआर के लिए, एसएसआर के लिए आप अगर 35 प्लस किए हो ना, तो आप लोग एकदम बिल्कुल पेशेंस रखो, आपका होगा इस बार। और हाँ, एमआर के लिए, एमआर के लिए आप 25 प्लस किए हो ना, चाहे किसी भी स्टेट से हो, आपका होगा, हिम्मत मत हारो। बाकी ये सब चीज़ें जो है मैंने इस बेसिस पे बताया हूँ। कटअप देखिए, जो भी एक चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा, जो भी आपका प्रीवियस कटअप था ना, पिछले साल का जो कटअप था ना आपका, उससे इस बार कटअप कितना कम रहेगा, सीधे सीधे पाँच नंबर कम रहेगा, ठीक है ना। पाँच नंबर सीधे सीधे कम रहेगा, या तीन नंबर तो कंफर्म कम रहेगा, तीन से पाँच नंबर कन मतलब रहेगा, कटअफ कम होगा। मतलब कटअफ जो है इस बार लो कटअफ रहने वाला है पिछले साल के कंपैरिजन में। तीन नंबर तो कम से कम कम रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा पाँच नंबर तक हो सकता है, ठीक है ना। ये चीज़ें हैं, तो ये चीज़ें समझ में आ गया है, कटअप का मैटर समझ गया है। अब चलिए बात करते हैं एक और चीज़, जैसे आपका मेरिट लिस्ट कब आएगा। तो दोस्त आप लोग को मतलब जैसे मैं बताता हूँ यूट्यूब पर कि इंडियन नेवी का फेवरेट डे है तेईस तारीख को, मतलब शाम को सात बजे, ये फेवरेट टाइम है सात बजे, और फेवरेट डेट है तेईस को। मैंने बस एक वीडियो में बोल दिया था, चाहे मतलब जो भी पुराने एस्पिरेंट्स हैं उनको पता रहता है कि तेईस तारीख को ही आपका एडमिट कार्ड का जो है मतलब थोड़ा बहुत झलक दिख गया था, ठीक है ना। तो वही चीज़ है। तो इस बार तो कुछ दिखा नहीं, मैं जानता था क्योंकि तेईस को संडे था और चौबीस को मंडे था, तो इतना जल्द मतलब पॉसिबल नहीं है दोस्त। इवन आपका चौदह तारीख को एग्ज़ाम ख़त्म हुआ, भाई दस दिन में चौबीस को कैसे देंगे यार, इतना तो समझदार हैं आप लोग, समझ सकते हो। तो कहने का मतलब आप लोग को समझ में आ गया तेईस को क्यों नहीं आया। बात करते हैं कि आज है पच्चीस तारीख, चौबीस तारीख को आपने दिवाली मनाया, नो डाउट। मैंने टेलीग्राम में बोला था कि आप लोग टेंशन फ्री रहो, आप लोग दिवाली मनाओ, ठीक है ना। तो आप सभी लोग आई होप दिवाली बहुत अच्छे से मनाए होंगे। एंड मैंने भी आप सभी को हैप्पी दिवाली विश किया था। और दोस्त यहाँ पर देख सकते हो कि आज 25 तारीख है, क्या आज मेरिट लिस्ट आएगा क्या भैया, ऐसा लड़के पूछ रहे हैं, तो आज भी नहीं आएगा। चांसेस है, नो डाउट चांसेस है, दस परसेंट बीस परसेंट जो भी बोलो चांसेस है, लेकिन आएगा नहीं, नो डाउट। आ भी सकता है लेकिन कंफर्म है कि नहीं आएगा इतना, क्योंकि मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। छब्बीस तारीख को बीस परसेंट चांस है कि आएगा, सत्ताईस तारीख को तीस परसेंट चांस है, बाकी दोस्त सत्ताईस तारीख के बाद मतलब फिफ्टी परसेंट चांस है। सत्ताईस तारीख के बाद, सत्ताईस तारीख के जो बाद है फिफ्टी परसेंट चांस है। ज़्यादातर आपका मेरिट लिस्ट जो है मैं आपको बताता हूँ, तीस तारीख को आएगा, हंड्रेड परसेंट चांस है, तीस तारीख को हंड्रेड परसेंट चांस है आने का, या फिर आपका इकतीस तारीख को आएगा, इकतीस तारीख को आएगा, ये हंड्रेड परसेंट चांस है। इससे पहले भी आ सकता है, ऐसा नहीं है कि पहले नहीं आएगा, पहले भी आ सकता है, लेकिन इतना तारीख तक एकदम ज़रूर आ जाएगा। मैं आपको एक चीज़ें दिखाता हूँ क्यों मैं किस बेसिस पे कह रहा हूँ मेरे मित्रों। आप लोग यहाँ पे देखो, मेरा अपॉइंटमेंट लेटर है, मैं जब ज्वाइन किया उसका अपॉइंटमेंट लेटर है। एक सेकेंड, वन सेकेंड, खुल जा खुल जा। हाँ यहाँ पर देखना, देखो ये मेरिट लिस्ट है ना, हाँ ये मेरिट लिस्ट है। देखो यहाँ पर कॉल अप लेटर, यहाँ पर लिखा है call up letter for final medical examination और इनरोलमेंट इन इंडियन नेवी। तो यहाँ पर देखो कि ये कब आया था, चार अक्टूबर को आया था। इवन चार अक्टूबर को ये आया है और हम लोग की ज्वाइनिंग कब हुई थी, तो पच्चीस अक्टूबर को हुई थी। देखो यहाँ पर कब हुई थी, तो पच्चीस अक्टूबर को हम लोग को ज्वाइनिंग थी। मतलब इवन यहाँ पर एक चीज़ मेरे मित्रों यहाँ पर देख रहे हो कि जो भी है डिफरेंस कितना दिन का है, इक्कीस दिन का डिफरेंस है, मतलब थ्री वीक का डिफरेंस है। मतलब तीन वीक समय दिया जाता है डॉक्यूमेंटेशन के लिए। भाई आप सभी को पता है कि आपका जो ज्वाइनिंग है इक्कीस नवंबर को होगा, ठीक है ना, इक्कीस नवंबर को होगा, इससे पहले हो नहीं हो ही नहीं सकता, क्योंकि इन्होंने ऑफिशियली लाइव आकर भी बोला है। शेड्यूल हो सकता है लेकिन वैसे सब चीज़ शेड्यूल है इक्कीस नवंबर से, ओके। तो इक्कीस दिन पहले मेरिट आएगा, ठीक है, इक्कीस दिन, बीस इक्कीस दिन, मतलब पंद्रह दिन भी हो सकता है, लेकिन इतना डिले नहीं होगा। तो इक्कीस दिन पहले मान कर चलो महीने के एंड में आ जाना चाहिए। और जैसा कि आप सभी को डिफरेंट सेंटर्स पे भी बोला गया, तो so brother don't be panic, आप लोग ज़्यादा परेशान ना हो। और यहाँ पर देख सकते हो कि पच्चीस दिन का मतलब सॉरी इक्कीस दिन का गैप है। चार तारीख को ये रिलीज हुआ था अक्टूबर में दो हज़ार इक्कीस का हम लोग का मेरिट लिस्ट है, जब हम लोगों ने ज्वाइनिंग किया था उस टाइम देखो इक्कीस दिन का समय दिया गया था, इवन थ्री वीक का समय दिया गया था। अभी बहुत समय है भाई, आपकी ज्वाइनिंग में अभी सीधे सीधे पच्चीस दिन का टाइम है, पच्चीस दिन का टाइम है। चार दिन बाद आपका मेरिट लिस्ट आ सकता है, चार दिन बाद भी आएगा। मतलब अभी तो चांसेस कम है, छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस तक चांसेस कम है, अट्ठाईस तारीख के बाद कभी भी आ जाएगा। ओके, आप लोग परेशान मत हो, इधर भी आ सकता है मे बी, लेकिन उधर एकदम कंफर्म है महीने के एंड तक मेरिट लिस्ट आना ही है। इसलिए क्योंकि भाई बीस दिन समय दिया जाता है, ऑलमोस्ट बीस दिन तो चाहिए ही बच्चों सबको ज्वाइनिंग करने जाना है, प्लस में अपना पुलिस वेरिफिकेशन बनवाना है। सभी लोग अलग अलग स्टेट से होते हैं, किसी किसी स्टेट में एक महीने भी लग जाता है, किसी किसी महीने किसी किसी स्टेट में एसपी का सिग्नेचर कराने का बहुत प्रोसेस लंबा होता है। और हाँ, जो भी है होता है सिग्नेचर कराना होता है सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस से ही करवाना पड़ता है, एसपी से ही करवाना पड़ता है, तो थोड़ा लंबी प्रोसेस है। जैसे आप लोग प्रिंसिपल से आप लोग करवाते हो, जैसे प्रिंसिपल से भी करवाया जाता है, आई थिंक प्रिंसिपल से भी जैसे करवाया जाता है। एक होता है pre character verification, pre character verification, तो इवन कहने मतलब जो भी है तो डॉक्यूमेंटेशन में थोड़ा टाइम लग जाता है। ओके, तो आप लोग को टाइम दिया जाएगा, डोंट बी पेन। अभी देखो अभी पच्चीस दिन है आपका ज्वाइनिंग में, अभी सीधे सीधे पच्चीस दिन है। अगर इक्कीस नवंबर को देखा जाए तो अगर इक्कीस नवंबर से थोड़ा डिले किया जाता है तो फिर तो बहुत समय है, लेकिन डिले नहीं होगा इस बार। और हाँ, क्योंकि बैच को एकदम टाइमली लेना है, अग्निवीर बैच है। यहाँ पर देख सकते हो इंडियन एयरफोर्स का प्रोसेस एकदम हो चुका है, बस इंडियन एयरफोर्स ज्वाइन करेंगे लड़के, और मेडिकल वगैरह सब चीज़ हो चुका है, और आर्मी का भी चल रहा है, और नेवी भी अपना पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया, डन कर लिया, बस मेरिट लिस्ट रिलीज करेंगे और आप सभी को ज्वाइन करेंगे। ओके, आई होप मेरा कामना है आप सभी के लिए दिवाली गिफ्ट है, आप सभी का सिलेक्शन जरूर होगा। ओके ना, ठीक है दोस्त, आप लोग परेशान मत हो। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे दोस्त, और हाँ थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों, यार दोस्त, चाहने वाले जितने भी बंदे हैं जिन्होंने पेपर दिया है आपके नज़र में है, तो उनको एक अच्छी वीडियो दीजिए जैसे उनको पूरा पता चल जाए, ऐसा हो, ठीक है ना। तो चलिए, आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्त। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा एक लाइक ज़रूर करना, और हाँ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही सकते हो मेरे दोस्त, पैसे थोड़ी ना लगते। और हाँ चलिए ठीक है, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till have nice day, Vande Mataram, जय हिंद, take care, love you, God bless you.